जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है एकदम शानदार, लाजवाब, ज़बरदस्त, बेहतरीन, जिंदाबाद हैं। और बहुत ही शानदार तरीके से आप सभी लोग अपनी तैयारी में लगे हुए हैं, पढ़ाई में लगे हुए हैं। प्यारे बच्चों, आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है Assam Rifles में टेक्निकल और ट्रेड्समैन की भर्ती को लेकर। काफ़ी दिनों से सभी बच्चों को इंतज़ार था कि Assam Rifles की जो भर्ती आने वाली हैं ये कब तक आएंगी, तो इंतज़ार ख़त्म हो चुका है। हालांकि मैं इसे ये कहूँगा कि अभी ये आपका आधा ही इंतज़ार ख़त्म हुआ है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि अभी जो भर्तियाँ आई हैं वो टेक्निकल ट्रेड्स के लिए आई हैं। जो आपकी जनरल ट्रेड्स होती हैं, जैसे कि सफाई वाला हो गया, कुक हो गया, वॉशरमैन हो गया, बार्बर हो गया, यानी कि जो कैटेगरी डी की ट्रेड्स होती हैं उनके लिए ये भर्तियाँ अभी नहीं आई हैं। अभी भर्ती बी और सी कैटेगरी के ट्रेड के लिए आई हैं, जो कि टेक्निकल ट्रेड्स होती हैं। तो डी कैटेगरी के लिए कब आएंगी? बहुत जल्द ही। अगर बी और सी के लिए आ चुकी हैं तो बहुत जल्द ही आपको डी कैटेगरी के लिए भी भर्तियां देखने को मिलेंगी। तो इसमें जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे कि इन इन भर्तियों के लिए या इन सीटों के लिए क्या आयु रहने वाली है, क्या योग्यता रहने वाली है। और बड़ा ही कन्फ्यूज़न रहता है ट्रेड टेस्ट को लेके, बड़ा ही कन्फ्यूज़न रहता है कि हम फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं। तो मैं पहले ही आपको दिखाई देता हूँ कुछ चीज़ें, जिससे कि केवल वो बच्चे इस वीडियो को देखें जिनको इससे फ़ायदा मिलने वाला है, जिनके मतलब की वीडियो नहीं है वो प्लीज़ पहले ही यहाँ से हट जाएंगे। तो मैं आपको पहले ही बता दूंगा कि ये जो भर्तियाँ हैं ये बी और सी ग्रेड के लिए हैं, डी ग्रेड के लिए भर्ती नहीं है। देखिए, Assam Rifles में 10 अक्टूबर को ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है, जिसमें बताया गया है कि भर्ती आई हैं जिनके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू किए जाएंगे आपके 19 नवंबर से लेकर 19 नवंबर से लेकर 21 अक्टूबर को। और लिखा हुआ है साफ साफ कि केवल एप्लीकेशन जो है भैया ऑनलाइन मोड में ही एक्सेप्ट किए जाएंगे। ठीक है, अब देख लेते हैं कि भर्ती किस किस, जैसा कि मैं बोल रहा हूँ किस किस ग्रेड के लिए हैं। तो आप देखेंगे कि ये बी और सी ग्रुप के लिए है। मैं फिर से कहूँगा कि भले ही ये टेक्निकल है, लेकिन मतलब ट्रेड्समैन की है, लेकिन वो टेक्निकल ट्रेड्समैन है, ये जनरल ट्रेड्समैन नहीं है। ठीक है, ये टेक्निकल ट्रेड्समैन की भर्ती है। तो इसमें बी और सी ग्रेड के बच्चे आएंगे, डी ग्रेड के बच्चे जो कि सफाई वाला है, कुक हैं, वॉशर हैं, कुल मिलाकर जिनकी संख्या ज़्यादा होती है वो वाली भर्तियाँ भी नहीं नहीं आई हैं। इनकी जो संख्या है, टोटल पोस्ट की जो संख्या है वो कुल 161 है। और आपका जो सबसे बड़ा डाउट रहता है लड़कियों का कि क्या हम एलिजिबल हैं, तो आप देखें इसमें लिखा हुआ है एलिजिबल मेल और फीमेल, यानी कि मेल्स भी अप्लाई कर सकते हैं और साथ ही फीमेल्स भी इसमें अप्लाई कर सकती हैं। ठीक है, मैं सारी बातें बताऊंगा आपको कि इसमें आईटीआई है या नहीं है, हर एक पोस्ट के बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। देखिए वैकेंसीज बहुत कम हैं, लेकिन भाई हमारा बताना एक फ़र्ज़ है कि वैकेंसीज आई हैं, कम से कम एक सौ इकसठ बच्चों का तो भला होगा। भाई जब ज़्यादा वैकेंसी आएंगी तब भी मैं आपके बीच में आऊँगा, कम वैकेंसीज आई हैं तब भी मैं आपके बीच में आया हूँ। अभी मैं बताई दे रहा हूँ कि जिनके जो कुक, सफाई वाला, वॉशरमैन, इन सब भर्तियों का इंतज़ार कर रहे थे उनके लिए भर्तियाँ नहीं हैं, तो कृपया वो अपना समय व्यर्थ ना करें, क्योंकि आपके समय से ज़रूरी, आपके समय से ज़्यादा महत्वपूर्ण कुछ भी नहीं है। आइए आगे बात कर लेते हैं। जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बातें हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। सारी नोटिफिकेशन पढ़ने की यहाँ कोई आवश्यकता नहीं है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Assam Rifles हमेशा पहले ही फिजिकल करवाता है, तो फिजिकल के लिए उन्होंने बोला हुआ है कि कुछ ही सेंटर्स पर फिजिकल करवाए जाएंगे, और वो सेंटर्स हैं आपके, एक तो दिफू है यानी कि असम में, और आपका <clears throat> कारी बेंगलोंग है जो कि असम में है, सुखोई है नागालैंड में है, दीमापुर है ये भी नागालैंड में, सिलचर, मासिमपुर ये भी असम में है, हाफलोंग असम में है, जोरहाट असम में है, लटीकोर शिलोंग और मेघालय में है। यानी कि ये सेंटर आपको उपलब्ध होंगे, इन सेंटर्स पर आपको फिजिकल एग्जामिनेशन के लिए जाना पड़ेगा। ये ऑनलाइन एप्लीकेशन भरते टाइम आएंगे, आपको जो भी चाहिएगा उसको आप भर लीजिएगा। देखिए इस लाइन से कंफ्यूज मत होना, इसका मतलब है कि after successful submission of the online application option for choosing a centre is not available. मतलब ऐसा मत समझना कि ये सेंटर अवेलेबल नहीं है। वो कह रहा है कि अगर आपने एक बार फॉर्म को सक्सेसफुली सबमिट कर दिया तो सेंटर चेंज करने का ऑप्शन, सेंटर चूज करने का ऑप्शन नहीं आएगा। ठीक है जी, चलिए हाइट के बारे में बात करेंगे, वेट के बारे में बात करेंगे। अब सबसे ज़रूरी बात है कि एज लिमिट कितनी होनी चाहिए, तो वो पोस्ट के हिसाब से है, लेकिन किस तिथि से काउंट की जाएगी, सबसे ज़्यादा बच्चों के डाउट एज लिमिट को लेकर होते हैं। तो एज लिमिट जो है वो 18 से 23 साल होगी, जो कि काउंट की जाएगी आपकी 1 अगस्त 2023 से। ठीक है जी, यानी कि कैंडिडेट इन दोनों तिथियों के बीच में आने चाहिए। ये देखिए, कैंडिडेट इन तिथियों के बीच में आने चाहिए, 1 अगस्त 2000 से लेके 1 अगस्त 2005 के बीच में उनका जन्मदिन आना चाहिए। अगर इन दोनों तिथियों में भी किसी का जन्मदिन पड़ता है तो क्या वो फॉर्म भर सकता है? बिल्कुल भर सकता है। लेकिन अगर इससे पहले किसी का जन्मदिन आता है, इसके बाद किसी का जन्मदिन आता है, तो वो फॉर्म नहीं भर सकते हैं। ठीक है जी, चलिए आगे बात करें कि किस किस पोस्ट के लिए वैकेंसीज हैं। तो देखिए मैं आपको पहले पोस्ट दिखाई देता हूं जिससे कि आपको बढ़िया समझ में आए। <clears throat> काफ़ी काफ़ी कम वैकेंसी हैं, लेकिन जो भी बच्चे एलिजिबल हैं वो कृपया ध्यान से देखें, क्योंकि आपने गलत वैकेंसी में फॉर्म भर दिया, सिलेक्शन ले लिया, फिजिकल निकाल दिया, रिटर्न निकाल दिया, उसके बाद पता चला कि आपके पास तो वो क्वालिफिकेशन ही नहीं है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप बाहर हो गए, तो वो एक बड़े दुख की बात होगी। इसलिए हर एक चीज़ को, महत्वपूर्ण चीज़ों को बहुत ही ध्यान से आपको सुनना है। तो देखिए इसमें किस किस की वैकेंसी है, ये स्टेट वाइज वैकेंसी है। मैं एक स्टेट के लिए आपको बताई दे रहा हूँ, सारी वैकेंसीज लगभग सेम है। जैसे कि अगर हम आंध्र प्रदेश की बात करेंगे तो पहली ऑफिस पहली वैकेंसी वारंट ऑफिसर की है। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं सुन के बता देता हूँ, वारंट ऑफिसर की है, जिसको पर्सनल असिस्टेंट बोला जाएगा। दूसरी राइफलमैन की है जिसको लाइनमैन फील्ड बोला जाएगा। तीसरी राइफलमैन की है रिकवरी व्हीकल मैकेनिक में। चौथी नायब सूबेदार की है ब्रिज और रोड्स में, यानी कि आपको पुल और रोड्स का काम मिलेगा। नायब सूबेदार अगले अलग तरह की वैकेंसी है इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए। वारंट ऑफिसर ड्रॉट्समैन यानी कि जो आपके जो नक्शा वगैरह बनाते हैं उनकी वैकेंसी है। राइफलमैन प्लम्बर के लिए एक वैकेंसी आई है, हवलदार एक्सरे असिस्टेंट के लिए। तो शायद प्लम्बर भी देखिए एक टेक्निकल ही ट्रेड है लगभग ये, हालांकि कुक, वॉशरमैन, सफाई वाला, इन सबसे थोड़ी सी मिलती जुलती है, बट फिर भी ये अलग है। वैकेंसीज़ की संख्या आप सभी देख पा रहे होंगे, ये सारी की सारी वैकेंसीज हैं। जैसे अरुणाचल आपकी आंध्र प्रदेश में आठ है, अरुणाचल प्रदेश में छः हैं, आसाम में आपकी आठ वैकेंसीज़ हैं, बिहार में पंद्रह वैकेंसीज़ हैं, ठीक है, छत्तीसगढ़ में चार हैं। उसके बाद दिल्ली में आपकी दिल्ली में आपकी है एक वैकेंसी, और गुजरात के लिए चार वैकेंसी हैं, हरियाणा के लिए दो वैकेंसी हैं, हिमाचल प्रदेश के लिए एक वैकेंसी है, जम्मू कश्मीर के लिए एक वैकेंसी है। मैं बिल्कुल कहूँगा वैकेंसीज़ की संख्या काफ़ी कम है, लेकिन फिर भी जो बच्चे एलिजिबल हैं और जिनको लगता है उनकी तैयारी बहुत अच्छी है, जिनके पास सर्टिफिकेट्स हैं जो भी मांगे गए हैं, वो ज़रूर फॉर्म भरिए, क्योंकि एक्सरे असिस्टेंट हो गया, ये सभी के पास नहीं होते हैं। तो महाराष्ट्र में आठ वैकेंसीज़ हैं, मणिपुर में तेरह हैं, मेघालय में एक है, मिजोरम में दस वैकेंसीज़ हैं, नागालैंड में तेरह वैकेंसीज़ हैं, उड़ीसा में आपकी छः वैकेंसीज़ हैं, पंजाब में आपकी दो हैं, राजस्थान में आपकी पाँच वैकेंसीज़ हैं, तमिलनाडु में पाँच हैं। ये सारी वैकेंसीज़ आप इस हिसाब से देख लीजिए। उत्तर प्रदेश में आपकी तेरह वैकेंसीज़ हैं। हर एक पोस्ट के लिए हर एक स्टेट में वैकेंसी नहीं है। ये PDF मैं आपको अटैच करवा दूंगा अभी लास्ट में कमेंट सेक्शन में, आप जाके आराम से उसमें देख लीजिएगा कि क्या हमारी पोस्ट के लिए हमारे स्टेट में वैकेंसी है या नहीं है। आप अपनी ही <clears throat> हाइट वगैरह सारी चीज़ें बताऊंगा अभी। आप अपने ही स्टेट में वैकें फॉर्म भर सकते हैं, किसी अदर स्टेट की वैकेंसी के लिए आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं। आपको डॉक्यूमेंट्स में अपना जो मूल निवास होता है, जिसको हम रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट बोलते हैं, वो आपको उसमें दिखाना पड़ेगा। तो ये मैं दिखा दूंगा, नोटिफिकेशन की जो PDF है वो कमेंट सेक्शन में पिन करा दूंगा, आप आराम से उसमें देख सकते हैं। अब देखिए इसमें लिखा हुआ है कि वैकेंसीज आर टेंटेटिवली, मतलब ये जो है टेम्परेरी है एक तरह से, एंड में इंक्रीज और डिक्रीज, बढ़ भी सकती हैं और घट भी सकती हैं। तो ऐसा नहीं है कि वैकेंसीज इतनी रहेंगी। देखिए घटने की तो चांसेस बड़े ही कम होते हैं, ज़्यादातर जो चांसेस होते हैं वो बढ़ने के ही होते हैं। ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, आपको वेबसाइट से ही भरना है। ज़्यादा करिए साइबर कैफ़े पे चले जाइए, उनको बोल देना जब डेट आ जाए जो मैंने आपको बताई है, हाँ भैया हमारा फॉर्म भर दो, वो फॉर्म भर देंगे। ठीक है, अपने स्टेट में अपनी पोस्ट के हिसाब से वैकेंसीज आप खुद से एक बार देख लीजिएगा। ज़्यादा ज़रूरी बात है ट्रेड्स को लेके, क्योंकि बच्चे कन्फ्यूज़न में किसी और ट्रेड्स के लिए फॉर्म भर देते हैं, बाद में कहते हैं कि भैया हमारे पास तो ये है ही नहीं, सर्टिफिकेट नहीं है। तो उस समय आप मेहनत करके पेपर निकाल लिया है, आपने फिजिकल दे दिया है, मेडिकल क्लियर हो गया, बट आपके पास योग्यता ही नहीं है, तो फिर आप कैसे जाएंगे। इसलिए उस चीज़ को थोड़ा ध्यान से देखिएगा।
इसमें जो ट्रेड्स हैं आपकी, जैसे पर्सनल असिस्टेंट की ट्रेड है तो उसमें मांगा गया है आपसे ट्वेल्थ क्लास पास होने चाहिए और शॉर्ट हैंड आपको आनी चाहिए। शॉर्ट हैंड वाले बच्चे समझ जाएंगे इस बात को। डिक्टेशन यानी कि जो बोला जाएगा शॉर्ट हैंड में उनको लिखना होगा, वो 10 मिनट तक बोला जाएगा 80 वर्ड पर मिनट में, मतलब 10 मिनट में आपको 800 शब्द शॉर्ट हैंड में लिखने होंगे। ये शॉर्ट हैंड वाले बच्चे भाषा को समझ जाएंगे। ट्रांसक्रिप्शन टाइम मतलब जो आपने लिखा है फिर उसको सिस्टम पे लिखना है, जिसकी स्पीड इंग्लिश में 65 पर मिनट की होनी चाहिए और हिंदी में, ओ सॉरी, इंग्लिश में 50 पर मिनट की होनी चाहिए और इंग्लिश में आपकी 65 पर मिनट की होनी चाहिए। एज लिमिट इसमें 18 से 25 मांगी गई है, ठीक है। एज लिमिट का क्राइटेरिया सभी के लिए वही 1 अगस्त ही रहेगा, बस साल को थोड़ा सा आगे पीछे सभी लोग कर लेंगे। रिलीजियस टीचर की जो ट्रेड है उसके लिए आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए, किसमें, विद माध्यम क्या होना चाहिए, संस्कृत होना चाहिए या फिर हिंदी होनी चाहिए। तो संस्कृत या हिंदी से आप ग्रेजुएट होने चाहिए। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, 18 से 30 साल एज है, बहुत ज़्यादा एज है, जिसके पास भी हो, क्योंकि ये वो योग्यताएं हैं, मैं इन पर इसलिए जोर दे रहा हूँ क्योंकि ये वो योग्यताएं हैं जो बहुत ही कम बच्चों के पास होती हैं, और अगर होती भी हैं तो वो बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं होते इनमें, क्योंकि ट्रेड से संबंधित इन्हीं में पूछा जाएगा। अगली ट्रेड है लाइनमैन फील्ड की, उसके लिए आपको टेंथ पास होना चाहिए और आपके पास आईटीआई होनी चाहिए इलेक्ट्रीशियन में, आईटीआई इलेक्ट्रीशियन में होनी चाहिए, उम्र आपकी 18 से 23 साल होनी चाहिए। अगली ट्रेड है रिकवरी व्हीकल मैकेनिक की, जिसमें आपको टेंथ क्लास एजुकेशन और उसके साथ साथ आईटीआई का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए व्हीकल रिकवरी व्हीकल मैकेनिक में या रिकवरी व्हीकल ऑपरेटर में। अब देखिए recovery vehicle mechanic, recovery vehicle operator, ये ऐसी ट्रेड हैं कि जनरली बच्चा इनको लेता नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इलेक्ट्रीशियन को प्रेफर करेंगे, प्लम्बर को प्रेफर करेंगे, फिटर को प्रेफर करेंगे, मैकेनिक को प्रेफर करेंगे। इन ट्रेड्स को बहुत ही कम बच्चे लेते हैं। तो जिसके पास भी ये ट्रेड है वो भैया फॉर्म भरे, उनको निश्चित तौर पर ही इसका बेनिफिट बहुत बढ़िया मिलेगा। एज आपकी 18 से 25 साल मांगी गई है। ब्रिज और रोड ट्रेड के लिए आप मैट्रिक और इक्विवेलेंट होने चाहिए, यानी कि आपके 10वीं पास होने चाहिए और आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग का। सिविल इंजीनियरिंग का डिप्लोमा मतलब देखो 18 से 23 साल होना चाहिए, तो बहुत सारे बच्चों के पास होगा, लेकिन इस वैकेंसी की इंफॉर्मेशन सिविल इंजीनियरिंग में बहुत कम बच्चों के पास पहुंचेगी, क्योंकि इंजीनियरिंग वाला बच्चा एसएससी जेई की तरफ मूव ऑन रहता है, गेट की तरफ रहेगा, इंजीनियरिंग सर्विसेज के एग्जाम देगा, स्टेट सर्विसेज के एग्जाम देगा, ऐसी वैकेंसीज उन तक पहुंच ही नहीं पाती हैं। तो इस वीडियो का उद्देश्य बस यही है कि अगर कोई भी इंटरेस्टेड हो तो इस वीडियो को देखे और ये फॉर्म अप्लाई आप कर सकते हैं। अगले अगर आप ट्रेड देखेंगे तो इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की है, जिसमें आपको बैचलर डिग्री होनी चाहिए, यानी कि आपके पास <clears throat> इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल में बैचलर डिग्री होनी चाहिए, सिविल में भी चल जाएगा। अब बैचलर डिग्री का मतलब आपको बीटेक होनी चाहिए। अब बीटेक में एज जो दी है वो 18 से 30 साल दी हुई है, बहुत ही बढ़िया एज लिमिट है।
आगे देखें ड्रॉट्समैन की जो ट्रेड है, ड्रॉटमैन का मतलब होता है आपका आर्क जो नक्शा वगैरह बनाते हैं, तो उसमें आपसे बारहवीं पास होने चाहिए और तीन साल का डिप्लोमा आपका आर्किटेक्चर में होना चाहिए। उसके बाद प्लम्बर के लिए आप दसवीं पास होने चाहिए और आपके पास आईटीआई होनी चाहिए प्लम्बर से। एज लिमिट अट्ठारह से तेईस साल है, यानी कि जो दसवीं बारहवीं की वैकेंसी है, आईटीआई की वैकेंसी है, उनकी एज लिमिट अट्ठारह से तेईस साल है और जो भी वैकेंसीज ग्रेजुएशन से हैं उनकी लिमिट अट्ठारह से तीस साल है। अगर सर्वेयर आईटीआई की बात हम करें तो टेंथ पास होने चाहिए और आईटीआई होनी चाहिए आपके पास, आईटीआई होनी चाहिए सर्वेयर ट्रेड में। ये बहुत रेयर ट्रेड है, हर कोई बच्चा नहीं करता है। एज लिमिट इसमें बीस से अट्ठाईस साल है, थोड़ी अलग है। एक्सरे असिस्टेंट की ये बहुत कम बच्चे ऐसी कोर्सेज को करते हैं, ये केवल मेल कैंडिडेट्स के लिए है। देखो जो मेल के लिए है उनमें लिखा हुआ है, ये केवल मेल के लिए है आपके प्लम्बर, और सर्वेयर केवल मेल के लिए है, घूमने फिरने का काम है। एक्सरे असिस्टेंट केवल मेल के लिए है। उसके बाद अगर हम ड्रॉट्समैन देखें वो मेल फीमेल के लिए है। इलेक्ट्रिकल ट्रेड जो है आपकी इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल ये मेल फीमेल के लिए है। ये पूरी PDF में अटैच करा दूंगा, एक बार आप ध्यान से इसको देख लीजिएगा। उसके बाद <clears throat> एक्सरे असिस्टेंट में आप बारहवीं पास होने चाहिए और आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए रेडियोलॉजी में, और उम्र सीमा आपकी अट्ठारह से तेईस साल होनी चाहिए। तो ये इतनी सारी ट्रेड्स हैं जिनके बारे में मैंने आपको वन बाय वन बता दिया है। अब आपको ये चेक करना है कि हमारे स्टेट में कौन सी ट्रेड है, किस ट्रेड के लिए वैकेंसी है, उसी ट्रेड के लिए जाके आपको फॉर्म भर देना है। ठीक है जी। तो ये सारी वैकेंसीज मैंने आपको पहले ही बता दी हैं कि किस स्टेट में कितनी सारी वैकेंसीज हैं। ये हो गई वैकेंसीज की बात। अब कोशिश तो यही हुई है कि सारे के सारे जो आपके डाउट्स हैं वो सॉल्व कर दिए जाएं। बाकी अगर आपका कोई भी कैसा भी डाउट इस भर्ती से संबंधित रह गया हो तो पहले एक बार कृपया वीडियो को पूरा देखना। एज लिमिट वगैरह सारी चीज़ें मैंने बहुत बढ़िया तरीके से इसमें समझाई हैं। आप कमेंट सेक्शन में छोड़ देना, अगर आपके इनसे अलग कोई डाउट हो तो मैं ज़रूर उनको या तो कमेंट सेक्शन में ही दूंगा या फिर उन पर अगर बहुत सारे डाउट्स होते हैं तो एक और वीडियो लेके आपके सामने आ जाऊंगा। बाकी मैं इतना कहूँगा कि अभी केवल ये आपकी बी और सी ग्रेड की भर्ती है और इसको डी ग्रेड वाले बच्चे जो सफाई वाला, कोको वॉशरमैन, बार्बर, इन सब की सोच रहे हैं, एक मतलब बड़ी भर्ती की उम्मीद कर रहे हैं, तो वो उसको एक खुशखबरी के नज़रिए से इसलिए देखें क्योंकि शुरुआत हो चुकी है, तो डी ग्रेड की भर्ती ही फिर जल्दी ही आ जाएगी। ठीक है जी। रेडियो ऑपरेटर में फीमेल है क्या? इसमें रेडियो ऑपरेटर की कौन सी वैकेंसी है एक बार देख लेते हैं। देखिए मैं फिर से आपको दिखाई देता हूँ, एक बार सारा देख लीजिए किसमें फीमेल है किसमें नहीं है। अगर आप पर्सनल असिस्टेंट में देखेंगे मेल फीमेल है। रिलीजियस टीचर में <clears throat> टीचर में केवल मेल्स भर सकते हैं, लाइनमैन फील्ड में केवल मेल हैं और व्हीकल मैकेनिक में केवल मेल हैं। ब्रिज एंड आपकी ब्रिज एंड रोड में बोथ है, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल में दोनों भर सकते हैं। प्लम्बर और ड्रॉट्समैन हो गया आपका, सर्वेयर हो गया, एक्सरे हो गया, केवल इसमें मेल भर सकते हैं, बाकी नहीं भर सकते हैं। आर्मी की अगर मैं वैकेंसीज़ की बात करूं तो आर्मी की जो वैकेंसीज़ हैं वो आपकी मेरे हिसाब से तो अब या तो जनवरी के लास्ट में आएगी या फिर आपकी मार्च तक ही आएगी। ठीक है जी।
चलो प्लम्बर का सिलेबस देखिए, अभी सिलेबस पे फोकस मत करिए आप, अभी पहले रनिंग वगैरह को देखिए। इसमें ट्रेड टेस्ट होता है, जो आपने आईटीआई में पढ़ा होगा वही सब सारी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, ठीक है। ओबीसी, एससी, एसटी इन सबको रिजर्वेशन मिलेगा, जो जनरल मिलता है ओबीसी को तीन साल का, बाकी को पाँच साल का रिजर्वेशन इसमें मिलेगा, ठीक है। चलिए, तो सारी जानकारी आशा करूंगा इसमें आपको दे दी गई होगी। अगर कुछ रह गया है तो उसके लिए आप कमेंट कर दीजिए, मैं ज़रूर कमेंट सेक्शन में उसको दूंगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी दोस्तों को नमस्कार, धन्यवाद।